नमस्कार व्यूअर्स, mann sundar शो में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब यहां पर जो अग्नि है उसका शक यकीन में बदलने वाला है, क्योंकि पहले तो वो देख लेती है गाड़ी पर लगे खून के, क्योंकि जो खून था वो रूही का होता है और रूही की टक्कर गाड़ी के साथ हो गई थी और वो रूही की चीख सुन ली थी अग्नि ने, तो समझ जाती है कि ये सच में रूही है और रूही जिंदा है, क्योंकि भूतों के खून नहीं निकलता अगर ये भूत होती तो। तो यहाँ पर आप वो उसी जगह पर फिर से आने वाले हैं ताकि वो सच का पता लगा सके। एक आदमी को पकड़ लेती है अग्नि, जो कि रूही का ही आदमी होता है। तो यहाँ पर अब रूही सोच रही होती है कि अब तो उसका पर्दाफाश हो जाएगा, लेकिन जूही अपना गेटअप बदलकर बुर्खा पहनकर वहाँ पर आ जाती है, उस आदमी को लेकर जाती है, बोल देती है कि मेरा पति है, लेकिन अग्नि को शक हो जाता है। और अब अग्नि के सामने आने वाली है पूरी सच्चाई कि रूही सच में है जिंदा और मरने का ड्रामा करके भूत बनकर उगलवाना चाहती है सच्चाई। परिवार को वो वीडियो दिखाना चाहती है ताकि उसका सच सबके सामने आ सके। लेकिन अब अग्नि भी एक बड़ा जाल बिछाएगी ताकि वो रूही को सच में मार सके। तो यहाँ पर दोनों के बीच फिर से हाथापाई होगी शुरू। तो इसमें जो रूही है वो अग्नि का गला पकड़ने वाली है और अग्नि रूही का, तो यहाँ पर दोनों के बीच कुछ ऐसा हाथापाई होगी जिसमें आप जल्द ही अग्नि की सच्चाई भी आएगी परिवार के सामने। लेकिन फिलहाल के लिए अग्नि रूही को फिर से परिवार के सामने करेगी गलत साबित।